सो हेलो एवरीवन, मैं हूं विक्रम और इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं विप्रो लिमिटेड शेयर के बारे में। अब स्टॉक में हमारे लिए आगे के लिए क्या टारगेट्स होने वाले हैं वो डिस्कस कर लेते हैं और साथ ही साथ आपको बताऊंगा कि जो उसके क्वार्टर टू के रिजल्ट्स आउट होने वाले हैं उसको लेके यहाँ पे मार्केट की क्या एक्सपेक्टेशन है। तो सबसे पहले चलते हैं, बात कर लेते हैं स्टॉक के टारगेट्स के बारे में, आगे के लिए क्या टारगेट्स होने वाले हैं। अगर आप देखोगे तो यहाँ पे स्टॉक के लिए एक सपोर्ट का प्राइस निकल के आ रहा है फाइव थर्टी थ्री रुपीज़ का। यहाँ पे मैंने पिछली वीडियो में भी आपको बताया था ये प्राइस इसके लिए सपोर्ट का प्राइस होगा। और यहाँ पे आज के दिन अगर आप देखोगे यहाँ पे इसी एरिया के राउंड पे ये सपोर्ट ले रहा है। अगर मैं यहाँ पे इसको आपको जूम करके दिखाऊँ तो आपको पता चलेगा यहाँ पे एक कैंडल बन रही है जो कि इसके ऊपर ही अभी ट्रेड कर रही है। तो यहाँ पे अभी आज के दिन अगर यहाँ पे इस एरिया के अराउंड सपोर्ट ले लेता है और ग्रीन कैंडल के साथ यहाँ पे एक क्लोजिंग होती है तो फिर हमारे लिए यहाँ पे अपसाइड की पॉसिबिलिटी बढ़ जाएगी और फिर हमारे लिए जो नियरेस्ट टारगेट निकल के आएगा वो होगा हमारा यहाँ पे फाइव सिक्सटी रुपीज़ का। तो ये टारगेट आपको देखने को मिल सकता है। बट अगर ऐसा नहीं होता है, यहाँ पे आज के दिन फाइव थर्टी थ्री रुपीज़ का लेवल नीचे की साइड ब्रेक हो जाता है तो फिर हमें डाउन साइड में सबसे पहला लेवल फाइव हंड्रेड फिफ्टीन और फिर उसके बाद अगर ये ब्रेक होता है तो फिर हमें यहाँ पे फाइव हंड्रेड इलेवन रुपीज़ का लेवल भी देखने को मिल सकता है। ये दो टारगेट्स निकल के आएंगे डाउन साइड के लिए अगर ये कैंडल क्लोज हो जाती है फाइव थर्टी थ्री रुपीज़ के नीचे। तो ये लेवल्स अभी फिलहाल के लिए निकल के आ रहे हैं विप्रो लिमिटेड शेयर के। अब बात कर लेते हैं कंपनी के क्वार्टर टू के जो रिजल्ट्स आउट होने वाले हैं उसको लेके यहाँ पे मार्केट के क्या एस्टिमेट हैं। तो अभी यहाँ पे जो इसके रेवेन्यू को लेके एस्टिमेट निकल के आ रहे हैं वो निकल के आ रहे हैं यहाँ पे twenty two thousand two hundred crore के। ये कंपनी का रेवेन्यू एस्टिमेट करा जा रहा है क्वार्टर टू के रिजल्ट्स के अंदर। और उसी के साथ साथ यहाँ पे जो अर्निंग पर शेयर एस्टिमेट करा जा रहा है वो करा जा रहा है यहाँ पे five point seven five rupees का। तो ये फिगर्स अभी निकल के आ रहे हैं। अब आज देखना है कि जब क्वार्टर टू के रिजल्ट्स अनाउंस होंगे तो वहां पे क्या वो रिजल्ट्स एस्टिमेट को बीट कर पाते हैं या फिर नहीं कर पाते। तो उसके लिए बने रहना चैनल पे, जैसे ही रिजल्ट्स आउट होंगे मैं आप सब लोगों के साथ उसे शेयर कर दूंगा। सो इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में।